इंद और के बीचों पे इस सित नहरू पार्क का सबसे बड़ा आकर्शन यहां चलने वाली टॉय ट्रेन है जो पिछले 13 साल यानि 2013 से बंद है लेकिन अब ये टॉय ट्रेन नहरू पार्क में एक बार फिर पट्रियों पर दोड़ने लगीगी इसके लिए जोदपूर से रेल का इंजन और बोगया विशाल काई ट्रॉले में नहरू पार्क लाई गई है इसका ट्रायल रन सुमवार मंगलवार को किया जाएगा ट्रायल रन ठीक से रहने पर इस महा के अंत्र से टॉय ट्रेन को बच्चों के लिए शुरू किया जाएगा बच्चों के लिए इसका किराया 50 रुपे से अधिक नहीं रखा जाएगा ताकि जादा से जादा बच्चे इसमें बैठ सके मज़ प्रदेश में जारी बारिश ओले आंधी का दौर अगले दो दिन भी रहेगा रईवार कुभुपाल उज्जैन नर्दापुरम समेथ प्रदेश के 17 जिलों में तेज आंधी चलने और बारिश की संभावना है इस दुरान ओले भी गिर सकते हैं सीनियर मौसम के नुसार प्रदेश में वेस्टन डिस्टर्बेंस एक्टिव है इसके चलते पिछले दो दिन से बारिश और ओले गिरने की सिद्धी बनी हुई है इंदोर में शनिवार शाम दौरकपुरी धनाकशेदर में एक वेक्टी ने अपनी आठ साल की मासूम को पीट पीट कर मार डाला गटना के बाद आसपास के लोगों ने उसे पकड़ा और जमकर दुनाई कर पुलिस को सौम दिया गटना रीची पेलस किया है यहां रहने वाला पैतालिस वर्षी राकेश नावक व्यक्ती घर पर आया और किसी बात पर विवात किया फिर अपनी आठ साल की बेटी संधिया को जमकर पीटना शुरू किया बचने के लिए चीक सी चिलाती रही लेकिन उसे रहम नहीं आया उसने बच्ची का से रिवार से पटक दिया इस प्रकार से वक्ति एक मुरत लड़की को लेके जा रहा है पुलिस ने मौके पे पहुंचके आरोपी से लड़की का शब बरामत किया और उसको पोस्टमॉटम के लिए इस्पिताल भेज दिया गया है और प्रत्थम दस्टिया आरोपी से पुच्चाच के दोरान आरोप प्रत्थम के लिए और अभी तक की जानकारी के नुसार घटना करम कहा हुआ है और किस परकार से हुआ है ये कहना बड़ा मुश्किल है सियोर दिले के शास के स्कूलों में शिक्षा का इस्टर बहतर बनाने के लिए शिक्षा विबाग दोरानेक कवाईदे की जा रही है ऐसा ही नवाचार शहर के समीपरस्ट ग्राम कोडिया चीतू के शास के माधिमिक शाला और लपसूडिया खास के माधिमिक शाला में किया जा रहा है इन दोनों स्कूलों में शिक्षा के ख्षेतर में किया जा रहे है उतकरश्ट कारियों पर एक लगव फिल्म बनाई जा रही है जिसे अंतर राश्टे इस तर पर 20 देशों में देखा जा सकेगा शनीवार को G20 के अंतरगत प्रारंबिक शिक्षा पर डोर टोर जागरुकता अभियान का शबारम किया गया खरगों जिले में 12,000 रुपए के लेंदेन को लेकर दो गाउं के लोग एक दूसरे के खूद के प्यासे हो गए एक पक्ष ने लट्ट से हमला किया तो दूसरे पक्ष ने धारदार हतियार से हमला कर दिया दोनों पक्षों के बीच हुए खुनी संगर्ष में एक ही परिवार के आठ लोग घायल हो गए जिनमें महिलाएं भी शामिल है जला मुख्यारे से 16 किलोमेटर दूर उन तनक्ष इलाके की अगटना है यहां मोठागुरा गाउं में केवल 12,000 रुपे के लेंदेन को लेकर लोग नारा और मोठागुरा गाउं के रिष्दार आपस में भीड़ गए